नमस्कार दोस्तो आपके अपने यूट्यूब चैनल गॉल्टेक हिंदी में स्वागत है इस वीडियो में आप जानने वाले हैं पीडीयेव फायल को जैपीजी यानि सीम्पल फोटो में कैसे चैंज करते हैं आप इस वीडियो को देखने के बाद, बेल, आइकन को दबा कर औल पर क्लिक कर दीजेए देज qu कि इसी तरह की वीडियो में आपके लिए बनाता रहता हूं तो दोस्तों स्क्रीन पर आप देख सकते हैं हमने दो फाइल ली हुई है एक PDF फोर्मेट में है और एक नॉर्मल JPG में है जो लोग JPG नहीं समझ रहे हैं तो उनके लिए मैं बताना चाहता हूं जो हमारे मोबाइल की गेलरी में फोटो होता है वो सारे JPG फोर्मेट में होता है चाहे वो कोई भी फोटो हो सब JPG में होता है I hope कि आपको JPG का मेथट किलियर हो गया होगा तो अब बीना देर किये हुए चलते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर तो दोस्तों हम अब आ गए हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर अभी हम सबसे पहले PDF से JPG में कनफर्ट करे उसके लिए अब क्या करें मोबाइल में सबसे पहले Google उपन करिए Google उपन करने के बाद Google के सर्च बार में टाइप करिए PDF2JPG PDF2JPG लिखने के बाद सर्च करेंगे जैसे ही सर्च करेंगे तो आपके सामने बहुत सारी वेवसाइट देखने को मिलेगी लेकिन सबसे टॉप में ही लिखा होगा I love PDF I love PDF वाली वेवसाइट को क्लिक कर दीजिए यहां वेवसाइट आपको पूरा क्लियर इमेज बना कर देती है इसमें साइन अप और लॉगिंग का जंजन भी नहीं है क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा दिखेगा सिम्बल्स आप यहां सिलेक्ट PDF फाइल पर क्लिक कर दीजिए क्लिक करते ही आपकी मोबाइल की फोल्डर खुल कर आ जाएगी अब आपको जिस PDF फाइल को JPG में कनवर्ट करना है उसे सिलेक्ट कर दीजिए सिलेक्ट करने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा अब आप यहां convert to JPG वाले बटन पर क्लिक कर दीजिए क्लिक करते ही यह convert हो जाएगा और डाउनलोड करने का option आजाएगा अब आपको डाउनलोड पर क्लिक करके इसे डाउनलोड कर लेना है तो दोस्तों आप देख सकते हैं PDF से एक नर्मल फोटो में कनवर्ट हो गया है अब आई ये नर्मल फोटो को यानि JPG को PDF में कनवर्ट करते हैं उसके लिए फिर से आप मोबाइल में Google उपन करिए और इस बार Google के सर्च बार में टाइप करिए JPG to PDF JPG to PDF लिखने के बाद सर्च करगे जैसे ही सर्च करेंगे तो सेम वेसी ही आपके सामने बहुत सारी वेफसाइट आजाएगी अब फिर वही अपनी फेबरेट वेफसाइट I love PDF पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद आप यहां सिलक्ट JPG फाइल पर टेप करके अपने मोबाइल की फोल्डर से उस JPG डॉक्मेंट को सिलेट कर लीजिए जिसे आपको PDF में कनभट करना है दोस्तो अगर आपको एक से ज्यादा डॉक्मेंट को एक PDF फाइल बनानी हो एक्जामपल की लिए जैसे अपने पास्पोर्ट का फ्रॉन्ट और बेक इमेज को एक PDF में करना हो तो उसके लिए आपको पहले फ्रॉन्ट वाले इमेज को सिलेट कर लेना है और फिर यहां प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके अपने mobile से back वाले image select कर लेना है अगर और भी कोई document add करना हो तो plus पर click करके add कर सकते है document select करने के बाद convert to PDF पर click कर देजिए click करते ही यह convert हो जाएगा और आपको download करने का option आजाएगा अब आपको इसे भी download पर click करके download कर लेना है तो दोस्त आप देख सकते हैं नर्मल फोटो एक PDF फाइल में convert हो गया है यह सारा डाउनलोड किया हुआ document आपके mobile के download के folder में देखने को मिलेगा वेल कैसी लगी यह वीडियो अगर यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्यास दने के लिए लाइक कर देजिए अगर कोई question हो तो comment box में लिखिए हम आपके question का answer देने की question जरूर करेंगे और इस वीडियो को share करिए दूसरे लोगों तक जिससे उनको भी knowledge मिल सके आप हमे Facebook, Instagram, TikTok पर भी follow करिए तो मिलते है next video में और इस वीडियो को पूरा देखने के लिए दिल की गाराई से धन्यवाद